अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम टाइप्स ऑफ स्टोरीज़ का सेकंड पार्ट पढ़ने जा रहे हैं जो कि है stories of the real world. और ये स्टोरीज़ कैसी होती हैं इसको हम देखेंगे, लेकिन इससे पहले हम ये देखेंगे कि जब हम कोई भी कहानी पढ़ते हैं तो हम किस किस्म की फीलिंग से गो थ्रू होते हैं। स्टोरीज़ जो हैं वो रीडर को एक्चुअली कैप्टिवेट कर लेती हैं, आप उसमें इंगेज हो जाते हो और आपको लगता है आप उस स्टोरी का हिस्सा हो, इसीलिए वो तमाम एक्शन आपकी इमेजिनेशन में वैसे ही चल रहे होते हैं। और जैसे जैसे एक स्टोरी में क्लाइमेक्स आता है आपकी एक्साइटमेंट भी और आपकी परेशानी और आपकी एंजाइटी भी उसके साथ बढ़ती जाती है। स्टोरी आपकी इमोशंस को ट्रिगर करती है, आपको उसको पढ़ के कैरेक्टर्स को, सिचुएशन को गुस्सा आता है या आपको बहुत खुशी होती है या आप परेशान हो जाते हो कि ये सब क्या हो गया। तो बुनियादी तौर पे एक बहुत पावरफुल अच्छी कहानी आपको एक इमेजिनेटिव वर्ल्ड में ले जाती है और जहाँ से आप उस दुनिया में पहुँच जाते हो जो ऑथर की दुनिया है, और you are actually totally out of your world and you are actually emotionally experiencing all the feelings जो कि ऑथर आपको बता रहा होता है। ट्रू लाइफ स्टोरीज जो हैं वो कैसे इम्पॉर्टेंट कहानियाँ हैं। ट्रू लाइफ स्टोरीज जो हैं वो फैंटेसी कहानियाँ नहीं हैं, वो आपकी जो मॉडर्न ज़िंदगी है उसकी जो रियल सिचुएशन है, आपके जो रियल मसाइल हैं, जो रियल लोगों ने फेस किए हैं, वो उसके ऊपर बनाई गई होती हैं। और इनको पढ़ के हमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये पता चलती है कि ये रिलेटेबल हैं। चाहे आप उन कैरेक्टर्स को, उन लोगों को ना जानते हो जो उस कहानी के अंदर मौजूद हैं, लेकिन हम ये समझते हैं कि चाहे वो जितनी मर्ज़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन से गुजरे हों, आ, ये हो सकता है किसी के भी साथ, आपके साथ भी हो सकता है, आ, आपके दोस्तों के साथ भी हो सकता है, और हम इससे कैसे कॉप अप कर सकते हैं। आ, चाहे वो कहानी कितनी ही दूर इलाके की हो, ऐसी जगह की हो जिसको आप नहीं जानते, आप कभी वहाँ पे नहीं रहे, सो आपको बुनियादी तौर पे तमाम ट्रू लाइफ स्टोरी एक उम्मीद देते हैं कि एक ऑर्डिनरी ज़िंदगी में एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इवेंट हो सकता है और आप एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्शन से किसी भी मसाइल से निकल सकते हैं। आपकी जितनी भी रियल लाइफ स्टोरीज़ हैं वो इंस्पायर करती हैं एम्पथी को। एम्पथी का मतलब ये होता है कि हम समझ सकें कि दूसरे कैसा महसूस कर रहे हैं और हम उसे अंडरस्टैंड कर सकें, हम उसे जान सकें, हम उसे बयान कर सकें। और उसके लिए इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जब हम कोई भी रियलिस्टिक कहानी पढ़ते हैं तो हमें मुख्तलिफ़ लोगों के बारे में पता चलता है, मुख्तलिफ़ सोसाइटीज़ के कल्चर्स के बारे में पता चलता है। वो लोग जो मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखते हैं या मुख्तलिफ़ जेंडर से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी जो लेवल ऑफ एबिलिटीज़ होती हैं वो डिफरेंट होती हैं, वो मुख्तलिफ़ सोशो इकनॉमिक स्टेटस से ताल्लुक़ रखते हैं। हो सकता है हम डायरेक्टली उन लोगों से ना मिले हों या उनके सिनेरियो को हम प्रॉपरली ना जानते हों। तो जब हम ऐसी कहानियों को पढ़ते हैं तो हम बुनियादी तौर पे उन लोगों के, उनके कॉन्टेक्स्ट के, उनके मसाइल को समझने में हमें मदद मिलती है। और रियलिस्टिक करेक्टर को पढ़ने से हम ऐसे तमाम लोगों को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं जो इसी किस्म के एनवायरनमेंट या इसी किस्म के कॉन्टेक्स्ट से बिलोंग करते हैं।
सो, आप चाहे आ, उस वक्त मौजूद ना हो जब ये वाक़या पेश आया उन लोगों के साथ, आ, इससे कोई फ़र्क आपको नहीं पड़ता, क्योंकि आप जब उन कहानियों को पढ़ रहे होते हैं तो आप उस वक्त में पहुंच जाते हैं और आप उस वक्त की इंटेंसिटी को समझ सकते हैं। चाहे वह वाक़या आपके मुल्क का वाक़या हो, कहानी रियल कहानी, चाहे वो किसी और ज़माने की हो, चाहे किसी और मुल्क की हो, तो we actually get to the story and the motive और the action of the person with the help of that story. ऐसी स्टोरीज जो हैं डेफिनेटली हमें उस शख्स की ज़िंदगी को समझने में मदद देती हैं कि वो किस किस्म की उसकी ज़िंदगी की स्ट्रगल्स थी और वो कैसे गुजर रहा था। जो आपकी ट्रू स्टोरी होती हैं उनके अंदर ये पावर होती है कि वो आपको बताती हैं लोगों के बारे में, इवेंट्स के बारे में, जगहों के बारे में, आपके मौजूदा हालात के बारे में कि आपकी दुनिया के हालात कैसे हैं, माजी में कैसे थे और वहाँ लोग किस तरह स्ट्रगल करते थे और चलते थे। आ, आपकी रियल कहानियाँ जो हैं वो आपको ये बताती हैं कि वो चीज़ें जिनके बारे में आप नहीं जानते, आ, वो जगहें जिनको आप बिल्कुल नहीं जानते, वो एरा जिस एरा में आप नहीं रहे हुए और वो बहुत पुराने ज़माने का वाक़या है या आपके पैदा होने से पहले का वाक़या है, तो उस एरा के बारे में बताती हैं कि उस एरा की कॉम्प्लेक्सिटी क्या थी। डेफिनेटली जिसकी ट्रू स्टोरी होती है वो किसी ना किसी पॉलिटिकल एरा में रह रहा होता है, वहाँ पे कोई ना कोई हुकूमतें होती हैं, कोई ना कोई उनकी हिस्ट्री और जियोग्राफी होती है और हमें उसके बारे में भी पता चलता है कि इन तमाम एलिमेंट्स के साथ लोग किस किस्म की चैलेंजेस फेस करते थे और उन्हें कैसे कॉप अप करते थे।